जैसे कि हम सबको पता है कि माँ का दूध बच्चे के लिए किसी सुरक्षा कवच से कम नहीं है। ये बच्चे के लिए अमृत के जैसा माना जाता है। माँ के दूध में जरूरी सारे nutrients होते हैं जो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। इसीलिए बोला जाता है कि केवल और केवल छः महीने तक बच्चे को माँ का दूध ही देना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, कई रीज़न की वजह से कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको माँ का दूध नहीं मिल पाता है। ऐसे में फिर बच्चे को दिया जाता है formula milk. Formula milk को भी कई तरीके के nutrients को मिलाकर बनाया जाता है और ये बच्चे के लिए बिल्कुल सेफ होता है। आप ऑल ओवर वर्ल्ड में ही देख लो, जो मदर्स होती हैं वो ब्रेस्ट मिल्क के साथ साथ बच्चे को formula milk भी देती हैं। जैसे कि जहां ब्रेस्ट फीड कराना पॉसिबल नहीं होता है, जैसे कि जो मदर वर्किंग होती हैं, कुछ मदर्स ऐसी भी होती हैं जो केवल और केवल बच्चे को formula milk ही दे पाती हैं। कई ऐसे मेडिकल रीजन की वजह से कुछ महिलाओं का जो ब्रेस्ट फीड होता है वो प्रोड्यूस नहीं हो पाता है, वो बन नहीं पाता है, जिस वजह से फिर मदर्स को मजबूरन बच्चे को formula milk देना पड़ता है। जैसे कि मैं अपना बताऊं तो मेरे पास भी दो बच्चे हैं, तो मैंने बच्चों को ब्रेस्ट फीड के साथ formula milk भी दिया हुआ है, क्योंकि जैसे कि बहुत सारे ऐसी कंडीशन आ जाती है जहां पर हम अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड नहीं दे पाते हैं, तो उस सिचुएशन में मैं बच्चे को formula milk दे दिया करती थी। अब आपके मन में एक ही डाउट, कौन सा formula milk बेस्ट है, कौन सा आपको यूज करना चाहिए? तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बिहाफ पर रिकमेंड करूंगी Dexolac formula milk. इसमें 36 vital nutrients, vitamins and calcium है। ये बेबी ब्रेन डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। इसमें है FOS जो कि बच्चे के डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है, मतलब कि बच्चे को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी, बेबी स्टूल सॉफ्ट पास करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, बच्चे को दिन में कितनी बार आप formula milk दे सकते हो? तो फ्रेंड्स, ये केवल और केवल बच्चे की हेल्थ पर डिपेंड करता है। नॉर्मली बच्चे को हम six to eight time formula milk दिन भर में दे सकते हैं, लेकिन आपको इसमें एक बार अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लेनी चाहिए। थर्ड क्वेश्चन आपका आता है, बच्चे के लिए formula milk कैसे बनाएं? तो फर्स्ट स्टेप, आपको अपने हाथों को अच्छे तरीके से पहले क्लीन कर लेना है। सेकेंड स्टेप, जिस बॉटल में आप formula milk बनाने वाले हो उस बॉटल को आपको अच्छे तरीके से क्लीन करना है और स्टेरिलाइज जरूर करना है, मतलब गर्म पानी में उस बॉटल को आपको जरूर उबालना है। थर्ड स्टेप, आपको एक पैन में जो पीने वाला पानी होता है उसको पहले गर्म कर लेना है और जब वो पानी हल्का गुनगुना हो जाए फिर आप उसको बॉटल में डालिए और फिर फार्मूला पाउडर को जरूरत के हिसाब से उस बॉटल में डालकर फिर अच्छे तरीके से बॉटल को बंद करके तब तक हिलाना है जब तक कि पाउडर जो है वो अच्छे तरीके से पानी में मिक्स नहीं हो जाता। साथ ही साथ ध्यान दें, उतना ही formula milk बनाएं जितना बच्चा पी सके।
अगर formula milk बच जाता है बॉटल में तो उसको बच्चे को दोबारा बिल्कुल ना पिलाएं, क्योंकि थोड़ी देर बाद उसमें बैक्टीरिया पनप जाते हैं। इस बात का स्पेशली ध्यान रखिए। नेक्स्ट, आपको अपने हाथ पर formula milk के टेम्परेचर को पहले चेक करना है, उसके बाद फिर बच्चे को पिलाना है। एक बात का और ध्यान रखें, जो आपने formula milk बनाया है बच्चे के लिए वो ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। और रही बात क्वांटिटी की, तो आपको स्टार्टिंग 30 ml से ही करनी चाहिए। पहले स्टार्टिंग में बच्चे को 30 ml ही formula milk देना चाहिए। उसके बाद धीरे-धीरे क्या होगा कि आपको बच्चे की भूख का पैटर्न समझ में आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा धीरे-धीरे कि मेरा बच्चा कितना formula milk लेगा, कितने formula milk में बच्चे का पेट भरेगा। तो धीरे-धीरे फिर आप उसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो अपने बच्चे की भूख के अकॉर्डिंग, कि एक बार में बच्चा कितना दूध पी लेता है उसका कुछ टाइम में ही आपको आइडिया होने लगेगा। नेक्स्ट पॉइंट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप जब बच्चे को formula milk दे रहे हो तो आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी है इनका भी पता आपको जरूर होना चाहिए। तो पहली चीज़ है, जैसे कि formula milk ठंडा हो गया, आपने बना के रखा है, तो उसको गलती से भी माइक्रोवेव में गर्म ना करें। सेकंड चीज़ है कि जितनी बार भी आप बच्चे के लिए formula milk बना रहे हो उतने बार ही आपको साफ बॉटल का ही यूज करना है। बॉटल को अच्छे तरीके से हर बार स्टेरलाइज करना है। थर्ड पॉइंट है, बॉटल को सीधा पकड़कर ही बच्चे को दूध पिलाना चाहिए। चौथा पॉइंट है, जितनी बार भी बच्चे को दूध आप दें पहले टेम्परेचर जरूर चेक करें कि कहीं दूध ज़्यादा गर्म तो नहीं है। नेक्स्ट जो आपको सावधानी रखनी है वो यही है कि formula milk आप बच्चे के लिए सिलेक्ट कर रहे हो तो वो अच्छे ब्रांड का ही आपको सिलेक्ट करना चाहिए। नेक्स्ट, आप जैसे कि बच्चे को formula milk दे रहे हो तो पैकेट की जो एक्सपायरी डेट है उसका भी ध्यान रखें। और बच्चे को formula milk देने से पहले सही क्वांटिटी कितने बार देना है, एक बार डॉक्टर से सलाह जरूर ले लेनी चाहिए इस बारे में। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन आपका आता है कि बच्चे को formula milk हम कब से कब तक दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, 0 टू 2 इयर्स तक formula milk दे सकते हो, यानी कि टोटल 24 मंथ तक आप बच्चे को formula milk दे सकते हो। Dexolac में फोर्थ स्टेज तक formula milk अवेलेबल है। फर्स्ट स्टेज इसकी होती है 0 to 6 month, second stage होती है 6 to 12 month and third stage होती है 12 to 18 month and fourth stage होती है 18 टू 24 मंथ। तो जिस मंथ में भी आपका बेबी है उसके अकॉर्डिंग आप इसको परचेज कर सकते हो। ये आपको अमेजोन, फ्लिपकार्ट एंड आपके आसपास किसी भी लोकल केमिस्ट पर भी आसानी से ये आपको मिल जाएगा। तो I hope friends ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो की। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और भी पेरेंट्स के साथ, जिससे उनके भी मन में जो डाउट्स हैं वो भी क्लियर हो सके। Thanks for watching.